नमस्कार, lakshansh coaching classes के इस यूट्यूब सेक्शन पर मैं bhomendra कुमार देवांगन आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं और एक नया अपडेट लेकर आप सभी के सामने हाजिर हूं। admission प्रक्रिया को बदलने की मांग की जा रही है, तो क्या पहले प्रक्रिया थी और अब क्या मांग की जा रही है, इस पर हम इस वीडियो में बात करेंगे। साथ ही बात करेंगे शैक्षणिक कैलेंडर अभी तक नहीं आया है, कब से प्रवेश परीक्षा होगी, कैसे होगा, हर एक चीज़ इसके बारे में हम बात करेंगे, जो कि पहली बार ये स्थिति बन रही है कि अभी तक जारी नहीं किया गया है। तो संबंधित अपडेट पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे, लेकिन उससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं या अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और दूसरों तक शेयर जरूर करें। चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं और आप इन पांचों प्लेटफॉर्म पर हमें ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके माध्यम से आप सभी को जल्द से जल्द जानकारी मिल जाएगी। तो आज का यहाँ पर अपडेट आप देख पा रहे हैं, तो जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है कि जून में भी शैक्षणिक कैलेंडर अभी तक जारी नहीं किया गया है, एक हफ्ता बीत चुका है। परेशान कॉलेज करेंगे विश्वविद्यालय कुछ, तो पहली बार ये स्थिति निर्मित हो रही है जिसमें कॉलेज जो है परेशान होकर यूनिवर्सिटी की ओर जाने वाला है ना। अभी तक ऐसा होता था कि ऐसी स्थिति आती नहीं थी, लेकिन फिर भी इस बार ऐसा दिक्कत आ गया है। मई के अंत तक जारी कर दिया जाता था शैक्षणिक कैलेंडर की पूरे वर्ष का एक कैलेंडर निर्धारित किया जाता है जिसमें डिटेल रहता है कि इस इस दिन तक ये ये चीज़ें होंगी। ठीक है, तो यहाँ पर अब सबसे बड़ी बात यह है admission प्रक्रिया बदलने की मांग। तो आपको समझा दे थोड़ा सा कि क्या था पुराना और अभी कहाँ। देखिएगा दो हज़ार उन्नीस से क्या है, प्रवेश की प्रक्रिया ऑनलाइन कर दी गई थी। छात्रों को वे, वे, वेबसाइट में जाना पड़ता था। वेबसाइट में जाने के बाद आपको आवेदन करना होता था, कोई भी पांच कॉलेज का चयन करना होता था, वो भी आपको प्राथमिकता के आधार पर, ठीक है, सीक्वेंस में प्रायोरिटी के आधार पर उस पर करना होता था। फिर मेरिट के आधार पर छात्रों को कॉलेज दिए जाते थे। अब किसी छात्र के अच्छे अंक हैं तो उसका जितने कॉलेज में भरा है उतने पूरे कॉलेज में आ जाएगा। अब वो लेगा कितने में admission, सिर्फ एक में, तो बच जाएगा कितना, चार। तो चार की सीट जो होती है वो खाली रह जाती है। और ये सीट कब भरती है, सबसे लास्ट में भरती है, जब ओपन काउंसलिंग होता है। तो तो ऐसे में बहुत सारे छात्र जिनको admission उसमें लेना होता है उनका admission नहीं हो पाता। इसलिए कॉलेज कह रहा है कि इस व्यवस्था में बदलाव कीजिए और इस प्रकार की प्रक्रिया को हटाइए। ठीक है, यहाँ पर महंत कॉलेज के प्राचार्य जी का कहना है कि प्रवेश संबंधित जानकारी अभी तक नहीं मिली है और छात्र लगातार कॉलेज आ रहे हैं जानने के लिए, कोई गाइडलाइन नहीं मिली हुई है, इसलिए हमने विश्वविद्यालय से चर्चा करने का फैसला लिया हुआ है। तो बारहवीं की परीक्षा के नतीजे भी मई में घोषित कर दिए गए हैं। यहाँ पर सी बी एस की परीक्षा का एग्ज़ाम दस तारीख को निर्धारित कर दिया गया है। हर एक चीज़ पता है, लेकिन यहाँ पर admission से संबंधित और वार्षिक परीक्षा से संबंधित गाइडलाइन अभी तक जारी नहीं की गई है। तो देखते हैं आगे क्या होता है, लेकिन हम आपको वादा करते हैं जल्द से जल्द अपडेट आपके लिए इस चैनल के माध्यम से लाएंगे। रविशंकर विश्वविद्यालय में परीक्षा भवन बन रहा है, जहां पर जब सेंटर लगेगा किसी भी का तो एक ही जगह में बैठेंगे हज़ार छात्र। इतना बड़ा यहाँ पर हॉल बनाया जा रहा है। अगले साल से होगी इसी भवन में परीक्षाएं। तो परीक्षाएं आने वाले दिनों में जब आयोजित होगी तो एक ही में होगा। अभी क्या होता है, बहुत सारी अलग अलग बिल्डिंग बनी हुई है उस कैंपस में, तो वहाँ पर जो है आपका अलग अलग सेंटर दिया रहता है, तो छात्र को वह भटकना पड़ता है। जब वो जाता है तो कभी पाँचवा नंबर में, तो कभी तीसरे में, कभी दूसरे में, किसी पहले में, तो ये यहाँ परेशानी होती है। अब यहाँ पर एक परीक्षा भवन बन रहा है, ये तो अच्छी खबर है छात्रों के लिए। बाकी अभी तक शैक्षणिक कैलेंडर जारी नहीं हुआ है, जैसे जारी होता है और डिटेल आप सभी तक हम पहुँचाने की जल्द से जल्द प्रयास करेंगे। और अभी तक आपने Whatsapp Group को ज्वाइन नहीं किया है, Facebook में हमें फॉलो नहीं किया है तो कीजिए। टेलीग्राम में भी ग्रुप बना हुआ है, वहाँ पर भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। Instagram में भी ग्रुप बना हुआ है। तो हम चाहते हैं कि जितना जल्दी हो सके आप सभी तक पहुँच पाएँ और चैनल को शेयर ज़रूर कीजिएगा सभी तक। ऐसे कंटिन्यू अपडेट आप सबके लिए बना रहेगा। इसके अलावा एक नई घोषणा लेकर आप सभी के सामने एक मैं प्रत्यक्ष रूप से आऊँगा और आपको एक इन्फॉर्मेशन दूंगा। तब तक के लिए बने रहेगा हमारे साथ lakshansh coaching classes.